नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत श्वागत है हमारे चैनल सक्सित प्लेस में इस वीडियो में हम बात करेंगे कुल 15 सेर्स के बारे में इसके जो इंपॉर्टे अपडेट्स है उसके बारे में हम आपको बताएंगे जो कि आपने स्क्रीन पर दीखा होगा इन सारी सेर बजाज फाइनेंस आज देख सकते हैं 7.76% की तेजी 5 देख लेते हैं तो 5 देख सकते हैं 17.66% की तेजी है 17.66% मतलब 5 दिन पहले भी कोई इन्विस्ट क्या होगा तो उसे 17% का रिटर्न मिल चुका वहाई 1 मन्थ में बात करें तो 1 मन्थ में आप देख सकते हैं बजाज इसमें जो समसे नीचे लो बनाया था लो से देखिए गा नीचे के लो से 83% का रिटर्न चैना वहाँ ये डाउन चल रहा है क्योंकि 4000 के स्टॉक्स था और अभी 17% अभी भी डाउन है उसके बाद वन येर में देखेगा वन येर में भी 34 मतलब जो अभी प्राइस इसी प्राइस पर था एक साल पहले तो देखते हैं बजाज फैनेस अपना सारा का सारा प्राइस लगवा रिकवर कर चुका है मात्र 1.9% डाउन है एक साल में इसका बाद मैक्सिम येर में चार्ट देखेगा कितना बेहतरीन चार्ट है यहां पर देख सकते हैं यहां से इसमें गिरावट आया था 5000 के आसपास से और यह 1783 रुपीय तक आचुका था इतना तेजी को है फिर बजाज फैनेस में अभी तो बिजनेस भी बंद है पूरी तरह से ऑपरेशन में नहीं है तो आपको यह ध्यान देना चाहिए कंपनी के फंडामेंटल में कोई चींज नहीं हुआ बिजनेस में कोई चींज सिर्फ हमारा यह जो पैंड़िक सिचुवेशन उसके कारण बिजनेस बंद था ब पाटर वन के डिजल्ट पर जो अल्रेडी हर कोई जानता है तो जो कि आपको यह प्राइस एर्जेस्ट भी कर लिया बहुत पहले कि जो आगे तीन-चार महने बंद रहेगा तो इसका प्राइस उसलिए तो फाइट थाजिन से गिर करके तू थाजिन पर आ गया तो आप हर स्टॉक्स है वो रर्निंग में है तो काफी बैतरीन स्टॉक में से एक है बजाज फारेंस आप समझ गए होंगे कि कंपनी के फंडामेंटल में कोई चेंज नहीं है सिर्फ ऑपरेशन बंद था मतलब बिजनेस बंद था और जो कि डियोपेन हो रहा है धेरे धेरे इसी का यह कार्ड यह भी दोस्तों जो आईप्यों में इंवेस्ट क्यों होंगे 750 की रुपीज आईप्यों का प्राइस था और 755 के बीच में 50 से 55 के बीच में और यह स्टॉक्स 500 के नीचे देखते हैं 495 जा चुका था तो उनका तो दिल का धरकन काफी बार चुका होगा जो आई 450 रुपेज गया 750 का प्राइस जो यह एचीव कर लेका IPO का जो लिस्टिंग प्राइस था और यह स्टॉक भी काफी बेहतरीड है इसका भी क्या है बीजनेस अभी बंद है क्योंकि यह मैट्रो सिटी है उसमें यूज होता है हमारी जो स्मार्ट कार्ट है तो जो इसका बिज इतनी तेजी देखने मिल रही है लेकिन यह भी आद रखें कि बजाज फैनेस इसबी कार्ड यह सब जो है अगर बिजनेस फिर से परभावित होता है मतलब फिर से कभी lockdown लगाने की संभाब ना आ जाती है तो फिर से आपको इसमें काफी गिराबट देखने मिल सकती है क्यो से आपको देखने मिल सकती है फिलाल यह सारे स्टॉक्स रिकावर कर चुके है अपने प्राइस यह स्टॉक्स था यह भी काफी बहतरी डिटर्न दे चुका देखता है 500 का जो लो बनाया था वहां से आप देखेगा तो रिटर्न देख सकते है 39% मतलब 40% का डिटर्न दे 3,985 का यहां से काफी जादा यह मोमेंटम दिखा चुका है यहां से देखेगा तो यह कितना डिटर्न दिया है अपने लो से यहां पर देखे अपना लो जो यह बनाया है यहां से लेजिए तो यह देख सकते है 60% का तेजी यह दिखा चुका है 60% का तो 60% का डिटर्न यह यहाँ से देख सकते हैं तो इसका चार्ट काफी एट्रेक्टिव है इंवेस्टर को जो बजाज फिन सर्व है इसमें आपको इन्वेस्ट करने का तो अभी आप जो यह सारे स्टोक्स अपना प्राइस रिकवर कर चुके हैं जैसे बजाज फाइनस, SBI कार्ड, बजाज फिंसर इन सब में अभी invest करनी की सला हम बिलकुल भी नहीं देंगे, अभी wait and watch किजिए अब market के direction को देखिए कि market किस direction हो जाता है अगर market में correction आता है तभी ये stocks आपको correction के price पर मिलेंगे otherwise नहीं मिल पाएंगे उसके बाद है IRC जो गारिया है, passenger है सारे passenger trains जो भी express हो नॉर्मल लूप से चलने लगेंगे इस stock में भी आपको भारी तेजी देखने मिल सकती है तो ये stock भी काफ़ी बेहतरीन है इसका भी business काफ़ी monopoly बाला है लेकिन जैसे news आ रहा है कि privatization होगा तो उसमें time लगेगा उसमें भी काफ़ी बक्त लगने बाला है तो जब तक बक्त लगेगा तब तक तो इसके company के जो business है वो monopoly बाली है यह जितने भी government train है उसमें जो catering का services है यही provide करते है IRC तो यह सारे जो business हैं वो IRCTC के अंतर गत जो रेल नीर जो water देखते हैं वो भी है तो काफी बहतरीन business है इस stock का भी तो जैसे ही यह reopen हो जाता है तो इस stock में आपको काफी तेजी देखने मिलेगा तो 1000 के अगर नीचे मिलता है आपको stocks कभी भी गिरावट में तो आप जरूर इसमें invest करें और long term के लिए invest करना चाहते हैं तो निश्चित है अपना एक strategy बना ले हर गिरावट में आप इसमें कुछ quantity बाय करेंगे इसका बाद है relax हो काफी बहतरीन stocks है यह भी जो lockdown है जिसके कारण लोग बाहर नहीं निकल पा रहेते अब तो situation normal हो गया लेकिन यह stocks अभी भी मतलब तेजी नहीं दिखा रहा है लेकिन इसमें गिरावट भी काफी काम आया है यह stocks 800 का हुआ करता था वहां से गिर करके यह 51 अभी जो कि यह stocks fundamentally काफी strong है और investor को काफी अच्छा बहतरीन return दिया है 4,490 मतलब 4500% का return दिया है investor को मातर 10 साल में कितरा बहतरीन stocks है यह तो काफी बहतरीन फड़ना मेंटे strong stocks है और एक mid cap stocks है यह तो काफी बहतरीन share में से यह एक है 600 रुपे के नीचे जैसे मिलता है आप इसमें buying कर सकते हैं उसके बाद है हमारा रूची सोया इसमें हमने कई बार कहा था जब यह 1500 के level था आप profit बुक कर ले तो कई सारी लोगों ने हमें comment में गाली भी दिया कि profit क्यों बुक करने क्यों बिचबाद देना चाहते हैं share तो आपने देख लिया कि यह 1500 का share आप 1000 पे आ चुका है फिर से इसमें कोई संभाब ने कव अपर सर्किट लगने लगे लेकिन जो profit है इसका काफी फॉल हुआ है कि जो पिछले quarter प्रोफीट दिख्याता है 4000 पर सियर जिसके कारण इसमें आपको काफी तेजी देखने मिला था तो इसमें आप अपना स्ट्रेजी बना सकते हैं आपको profit निकलने का मौका कभी मिलता है तो निकल सकते नहीं तो आप बनी रह सकते हैं उसके बाद आगला है आलोक इंडस्ट्री इसमें तो और ज़्यादा हमने कई बार कहा आप 53 रूपीज के पर जब था तो उसे समय के profit बूख कर ले तो कुछ रेशियो में profit बूख कर ले तो कई सारे लोगों ने कमेंट में घाली भर भर के लिखा क्यों profit बूख कर ले क्यों बेच बार देना चाहते हैं तो देख सकते हैं अभी आपके पास buy करनी का मुखा है जितना चाहे buy करें तो आप profit भी कर लेते देख सकते हैं, अभी 10 रूपीज नीचे आ चुका है, तो यह कभी भी lower circuit, upper circuit में भी बदल सकता है, तो इस बात का आप दिहान रखेगा, कभी भी lower circuit, upper circuit में भी बदल सकता है, आप इसके fundamentals को थोड़ा check कर लें, कि fundamentals इसका क्या कहता है, क्या price होना चाहिए अलोक इंडस्टी का, उसके बाद आप invested रहिए, या buy किजिए, जो इच्छा है किजिए, लेकिन इसके fundamentals को जरूर चेक करते रहिए, उसके बाद है अधानी green energy, इसमें भी लगातार lower circuit लग रहा था, तो उसमें कई सारी लोग कमेंट करे थे, कि कैसे sale करें, आप फिर से upper circuit ल इसमें trap ना हो, जब यह अपने 52B का high पर चल रहा है, तो उस समय इसमें buying ना करें, जैसे आप trap हो सकते हैं, आप जो higher level पर किये होंगे, जो 486 रुपिये पर किये होंगे, वो आप trap हो चुके हैं, उन्हें काफी दिक्कत महसूस हो रहा होगा, उसके बाद फिर अगला है हमा काफी तेजी देखने मिलता है, तो इसमें और भी तेजी आपको देखने आगे मिल सकता है, तो ऐसे में यह काफी बहतरीन stocks है, अगर आप इसमें buy करना चाहते हैं, तो जब भी correction में आपको मिलता है 500 उसके आसपास, तो आप इसमें invest कर सकते हैं, बाकि आप इसमें जो अप IGL, इंदपरस्था gas limited, दोस्तों यह भी एक बहतरीन stock में से एक है, काफी बहतरीन stocks है, यह भी IGL के सारी लोगों ने comment के IGL के बारें बताईए, दोस्तों IGL अभी थोड़ा इसमें correction आ रहा है, देखते हैं, वन मंत में आप देखे हैं, तो काफी correction आया है इसमें, वन मंत में यह 12% down है, तो अभी आपको थोड़ा सा correction में मिला है, तो जैसे यह 400 और उसके नीचे आता है, तो आप इसमें लगातार SIP mode में invest करते रहें, क्योंकि यह भी बहतरीन stock है, लोग टर्म में देखते हैं, इंवेस्टर को काफी अच्छा return दिया है, उसके बाद अगला जो stock से ह हमारा burger paint, Asian paint, उसके बाद burger paint, दूसरा बहतरीन stock में से एक है, इसमें भी आप देख सकते हैं, कुछ correction आपको मिल रहा है इसमें देखने, तो अभी आप इसमें चाहें, तो इन्वेस्ट करने का अपना strategy बना सकते हैं, कि SIP board में आप इसमें धिरे धिरे इन्वेस्ट करेंगे और यहां पर देख सकते हैं, यह भी 30,000 के प्रॉक्स return दिया है long term investment में, तो काफी बहतरीन stock में से एक है, तो आप चाहें तो इसमें invest कर सकते हैं, और जो आगे का scenario है, market का उसको ध्यान में रखना है, अगर market में correction आता है, इस stock में भी आएगा, जब market में correction आएगा, तो सारे कि सारे stocks में correction देखने आपको मिलेगा, कुछ एक stock को छोड़ करके, तो ऐसे में आपको ध्यान रखना है, कि अगर इसमें correction आता है, तो आप correction वाले price में buy करें, फिर HDFCMC, यह भी बहतरीन stock में से एक है, आपको कोच ही दिन, हमने इसमें बताया था, जब यह 2425 रूपिज का आस-पास था, तो इसमें जिनोंने भी buying किया ताभी अच्छा profit में होंगे, यह stock में, देखने हैं काफी ज़्यादा correction आया था, जब इसमें pandemic situation कारें गिरा बटाया था, नहींति यह भी stock 4000 के आस-पास हुआ करता था, यह भी बहतरीन stock है, जो asset management company है, उसमें यह दूसरा company है, जो stock market में list हुआ, पहला है नेम इंडिया, दूसरा है HDFC AMC, काफी बहतरीन stock है, क्योंकि इसके पास जो asset management है, वो सबसे ज़्यादा है, तो समझ सकते हैं, बहुत बड़ी company है, और HDFC Group की company है, उसके बाद है निपोन इंडिया, दूसरा asset management company, जो के stock market में listed है, और तीसरा अभी आ रहा है, UTI, तो वो भी जब आएगा, तो वो तीसरी company होगी, asset management company, जो stock market में list होगी, तो यह देख सकते हैं, यह भी 2019 में list हुई है company, यह देख सकते हैं, दो सो पचासी रुपया के price पर list हुआ था, उसी price के आसपास है, अभी भी यह stocks, तो आप चाहें, तो इसमें invest कर सकत हैं, यह भी बहतरीन stock में से एक है, उसके बार अगला है, उजीवन small finance service, इसके stocks में अभी काफी तेजी देखने मिल रहा है, जो उजीवन small finance bank है, उसमें 20% का circuit आज लगा था, और इसमें भी 7.71% की तेजी आपको देखने मिल रहा है, यह भी stocks बहतरीन stock में से एक है, यह भी देखते हैं, 2016 में list हुआ है, और अपने जो listing price है, उससे भी नीचे आपको मिल रहा है, तो यह भी एक अच्छा stocks है, जिसमें काफी तेजी इधर देखने मिला है, उसके बार आपका जो सबसे, मतलब favorite stocks है, जो retail investor का सबसे favorite stock है, जिसमें सबसे ज़्यादा trading होती है, इसमें trading स सबसे ज़्यादा होती है stock market में, और यह जब 4 रुपे का stock है, तभी आपको हमने बताए था, अभी आप इसमें invest ना करें, क्योंकि जब तक AGR का relief नहीं मिलता है, ति यह stocks आपको कुछ नहीं देने वाला है, तो इसलिए इस stock को avoid करें, जब AGR का relief इसमें मिल जाएगा, तो निश्चित है कि तब यह आपको अच्छा performance करके देगा, अच्छा return आपको दे सकता है, तो यह सारे important stocks थे, जिसका बारे में हमने आपको update दिया, अगर आपके मन में किसी और stock से related question आता हो, तो आप comment box में हमें बताएए, comment करके जरूर बताएगा, कौन से stock पे आप video चाहते हैं, तो उम्मीद करते हैं, यह वीडियो helpful लगा होगा, तो वीडियो को like करना है, share करना है, और किसी भी stock में invest करने से पहले अपना research खुद का जरूर करना है, अपने finance advisor से सलाह लेनी नहीं है, तो technical research और fundamental research दोनों होने चाहिए आपको, और channel को पहली बार है, तो subscribe करके बगल के bell icon को दबाज़े, फिर मनते हैं, अगले वीडियो में तब तक के लिए जाएंगे